हाई गाईज तो आज से तीन महीने पहले मैंने स्प्लिट्स विला 15 के विनर का नाम बताया था और आप में से अभी भी काफी सारे लोग कमेंट करके बोलते हो कि नहीं भाई जस्वन्त आकरिती या फिर दिग विजे कशिश में से कोई हमें विनर देखने को मिल सकते हैं हाँ मुझे पता है कि मैंने इस बार इस प्लिट्स विला 15 के काफी सारे न्यूस गलत दिये है बड़ ये जो विनर का मैंने बताया था वो एकदम सही था और इसके काफी सारे क्लिप्स हमें ना स्टार्टिंग से ही अब तक देखने को मिले थे जो कि भाई बहुत कमी लोगों ने हाइलाइट किया था क्योंकि वो ओवियस हो गया था यार क्योंकि उस क्लिप्स से भी एकदम साफ पता लग रहा था कि जस्वंत और आकृती ही हमें विनर देखने को मिलेंगे और उसी तरीकी से अभी एक क्लिप और है जो कि हाल फिलहल में कुछ जादा ही वाइरल जा रहा है और इस क्लिप के अंदर भी शिवित एकदम डायक्ट हिंट दे देता है कि इस प्लिट सुलर 15 का विनर कौन है मैं क्लिप्स का यूज नहीं करने वाला क्योंकि बंदे लोग इससे स्ट्राइक भी दे देता है बट मैं आपको बता देता हूं कि क्लिप्स में सिवित ने क्या बोला था और शिवित उस क्लिप में डिकिला से बात करता है जहां पर वो बताता है कि अगर तू विनर होती ना तो सिर्फ तेरे क्लिप्स जादा दिखाये जाते वीडिस के तौर पे या फिर शो के अंदर भी तुझे काफी जादा दिखाये जाता और ये चीज आ आकरिती के साथ हमें स्टार्टिंग से बोलते आ रहे है कि आकरिती ना वीडिस के अंदर को जादा ही ओवर एक्टिंग कर रही है और वो लिटरली भाई शिवित ने भी यहां पे इसी चीज को पॉइंट आउट किया है अगर आपने मेरी प्रीवेस मतलब कि वीडियोस को प्ले करोगे न तो उसके अंदर मैंने एकदम साफ साब बोला था कि जिस तरीके के आकरिती रोडिस के अंदर थी ना भाई यह उससे एकदम डिफरेंट लुक कर रही है वह बहुत ही जादा ओवर करने की कोशिश कर रही है वीडिस के अंदर और दिकिला भी है कि अगर जब शो में 22 होना है तो शो को करते ही क्यों है स्टार्टिंग में ट्रॉफी दे दे कुछ एस टैप का वर डिकिला भी बोलती है तो इनसे तो इतना तो एकदम क्लियर होता है कि भाई आप किसकी बात हो रही है और देखा जायना तो यह कहना उनका एकदम सही भी है आप लोग एक बार कमेंट सेक्शन में बताना और वीडियो पसंद आयों तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना सो मिलता आप लोगों से अगली वीडियो में तब तक लिए बाई